कोश्चन प्लस वन प्लस टू में कब इंपॉर्टेंट होते हैं यह बत याद रखना जब कोश्चन के अंदर दो या तीन चेप्टर इंवाल्ड होने शुरू हो जाएं वो कोश्चन बन जाते हैं प्योर्ली कॉंपटेटर जैसे इस कोश्चन में रही हैं दा एंगल्स ऑफट्राइंगल आरेन एपी एंगल्स बीएटी फर्म कर रहे हैं क्या बात समझाए यह जान नंबर ओफ दिग्री इंदा लीष्ट तूदा नंबर अप डिग्री इंदा ग्रेटर इस इस शिक्स्टी रेशो बाइग एगी चेप्टर के अंदर एगी क यहां से आप कुछ इंपर कर वाना चाह रहा हूं वो प्लीज सोचिये क्या है इक लेटर राइंगल तीनों एंगल साथ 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 प्रोइटी फर्म करें बहुत सभी सब्सक्राइब करें चीजों को कि उसने अगर एपी दिया और ट्राइंगल दिया है तो मुझे एंगल कैसे भी करने हैं लेट थी एंगल साथ कि ए माइनस डी ए याद आया कामसर अब अगर यह याद आया तो ए माइनस डी प्लस ए प्लस ए प्लस डी किसके ब्रभर होगा इसमें पर दिक्कत तो ए कितना आ गया अब इसके लिए अगली सिट्यूशन बढ़ते हैं यह सारे एंगल में डिग्री मेजर में ले रहा हूं इसमें ले रहा हूं इसमें डिग्री मेजर कर पाया और नंबर ऑफ डिग्रीज इन दा लीस्ट इन यह उगल सबसे चोटा ऑंगा ओंगा है अ माइस दी तो नंबर ऑफ डीज इन इंटो क्या यह सब को समझ आया इस इक्वल टो किसके अवरा पर 60 रेशो पाहिए आप इस इस ओके टो अब अब ए माइनस दी अपान ए प्लस दी इंटो वन एपी चला यह उपर और पाह आगा नीचे यह बना 60 और पाहिए सब्सक्राइब और यहां क्या है यह सब्सक्राइब अब यहां से मैं एक सब्सक्राइब करके दी निकाल सकता हूं तो बी क्या बना क्या यह बात समझाई ए भी आ गया बी आ गया तो मैं तीनों एंगल निकाल सकता हूं और उसमें एंगल भी किसमें मांगे है रेडियंग में चर्चा नहीं की और यहां से मेरे प्रियंगल फास्ट एंगल क्या निकला बेटा ए माइनस डी विच इस सिक्स्टी माइनस थर्टी आंसर इस थर्टी सेगिंगल क्या निकला यहां जी अकेला ए था तो 60 एंग थर्ट एंगल क्या निकला बेटा एंगल ए प्लस दी विच इस सिक्स्टी प्लस थर्टी आंसर इस क्या यहां तक समझाना अच्छा अगर वो मेरे से डिमांड करता कि बाहिए इसके रेडियंग में भी निकालो तो आप थर्टी को क्या कर कि आए भाए शिक्स यार याँ इए रेडिया अगर सो यहां भी करवा चुका हूं 60 क्या मना और 90 क्या मना आप यूर्मबर दिस करिये जीनल